नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी YouTube चैनल पर दोस्तों क्या आपकी घर में भी क्रह कलेश पढ़ते जा रहे हैं आप थिक तंगी हद से जादा बढ़ गई है कोई शुपकार ने आपके घर में नहीं हो रहा negativity आपके घर में बस गई है हसने का मन नहीं करता घर में सिर्फ मातम का सा महौल चाया रहता है अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आज का जो उपाय है वो आपके लिए है क्या ऐसा लगता है आपको कि आपके घर में किसी ने कोई जादू टोना कर दिया है तो आज का जो उपाय है, इस उपाय को अगर सही तरीके से आप गरेंगी तो आपके घर की कलेश जो है सभी समापती हो जाएगी आपके घर की negativity खतम हो जाएगी, आपके घर की आथिक तंगी पूरी तरहा समापती हो जाएगी वापस से प्यार रिष्टो में और घर में positivity आजाएगी, खुशिया घर में आएगी, शुपकार रहे घर में होगे हम सब अपने घर में सिर्फ यही चाहते हैं कि हमारे घर में खुशिया रहे, हमारे घर में कोई नंकोई मंगल का रहे होता रहे और ऐसा तभी होगा जब इस उपाय को उपनाएगी कई बार लोगों की बुरी नजब से भी घर में नेगिटिविटी आ जाती है ग्रह कलेश हो जाती है तो आएए बेना समय बरबाद करते हुए बहुत ही असान चीजों से आपको उपाय करना है आपको सिर्फ इतना करना है कि आपके घर की जो सबसे पुरानी वस्तों है उसे आपको दूब ले जाकर जला देना है जी हाँ, सिर्फ इतना उपाय करते ही आपके घर की नेगिटिविटी खतम हो जाएगी आपके घर की आपतिक इस्तिती भी बहतर हो जाएगी आपके घर के आपते किस्तिती जो बहुत खराब हो चुकी है वापिस से आपके घर पर पैसा बवसेगा आप नूटों में खेलेगे जी हाँ इतनी खुशी आपके घर में आएगी कि आप सोच भी नहीं सकते अगर आप ऐसा चाहते हैं तो ये तभी होगा जब आप उपाय को अपनाएगे तो आईए मैं आपको बताती हुँ इसके लिए आपको सामगवी क्या चाहिए इसके लिए आपको चाहिए होगी चार लॉंग जी हाँ, आपको इसके लिए score long चाहिए होगे और अपने घर का पोछा होगा आपको अपने घर का पुराना पोछा और fighter long की मदद से ये कारे को करना है और आपको करना क्या है, आएए मैं आपको बताद। आपको वीरवार के दिन ये चार लॉंग लेनी है और अपने सर के उपर से वाड़नी है साथ बार जी हाँ ध्यान रखेगा साथ बार आपको एक मंत्र का जाब करते हुए इस लॉंग को अपने सर के उपर से इस तरीके से वाड़ना है उसके बार आपका जो पोचा है घर का पुराना पोचा है उसमें ये चार लॉंग बांध दीजएगा और लॉंग बांध कर इस पोचे को कहीं दूर ले जाएगे घर से बहुत बूर कोशिश किजिए कर जितना जादा दूर आप ले जा सकें जहां आसपास फोड़ा जंगल हो तो बहुत जादा जिशा है अगर ऐसा आप करते हैं तो इसे ले जाकर वहां पे आपने इसे जला देना है पूरी तरह से राख कर देना है जैसे यह पूछा जलेगा जैसे ही यह पूछा और यह लौंग कुई तरह जल जाएगे आपके घर की ग्रह कलेश मानों खत्म होच लेगे और वो एक या दो दिन के लिए ने इस सारे जिंदीगी के लिए कि हमेशा आपके घर में पॉजिटिविटी रहेगी खुशिया और आपके घर के आपती किस्तेटी भी बहतर हो जाएगे ऐसा तभी होगा जब आप सही तरीके पर जिदी करेंगे ध्यान रखेगा जो मंत्र है उसका उचारण सही प्रकाफ से कीजिएगा दोस्तों मंत्र जो है वो सबकी राश्यों ग्रह की हिसाब से अलब होते हैं यह मं मंत्र की सहायता से इस बिधी को उनजाम देकर ऐपने आपकोुशार रख सकते हैं अपने घर में खुश्यों का वातावरन वापस लासकी है तो समय नहीं वरबाद कीजäre मंत्र कर आप्पर अप्र करें और अपनी रूरुजी को अपनी और भी समस्यां बताईए जो समस्या जो भी आपके जीवन में चल रही है जो आप किसी को बता नहीं पारे को यह समस्य किसी भी तरह की आप गुरू billsy आपको फेटे ही समधान बता देंगे और ऐसा समधान जो कभी भी फैल नहीं होता सही तरीके से करेंगे तो वो समधान कभी फैल नहीं होगा सौफ पीसिदी उसका रिजल्ट आएगा और आपके घर का कलेश, आपकी हर परिशानी पूरी तरह समाप्त हो चाहेगे तो अपनाईए और अपने घर की परिशानियों को समाप्त कीजिए गुरू उसे बात करके उनके बताये गए उपायों को अपनाईए जैमाता दी